क्या सिंगल civil surgeon द्वारा किया गया जो छापा है वो गैर कानूनी था? जाने अदालत के महत्वपूर्ण फैसले PCPNDT Act 1994 यानी कि सुप्रीम कोर्ट का एक लेटेस्ट Judgement आया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, जहां हम आपको बताते हैं भारतीय कानून से जुड़े महत्वपूर्ण फैसले के बारे में। आज हम लोग चर्चा करेंगे एक ऐसे ही मामले पे जिसमें एक डॉक्टर पर लिंग परीक्षण और गर्भपात से जुड़े आरोप लगाए गए थे। यह मामला PCPNDT Act यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे के अंतर्गत आता है और इसमें अदालत ने कुछ महत्वपूर्ण कानूनी बिंदुओं को स्पष्ट किया। तो चलिए शुरू करते हैं। इस केस की जो शुरुआत हुई वो 27 अप्रैल 2017 को हुई, जब एक डॉक्टर क्लिनिक पर छापा मारा गया। यह छापा एक महिला दंपति और नर्स अंजू के खिलाफ लिंग परीक्षण और गर्भपात से जुड़े एक रैकेट की शिकायत पर आधारित था। जांच दल ने इस काम के लिए एक डिकोय पेशेंट का इस्तेमाल किया। आरोप यह था कि धनपति ने उसे पेशेंट से पंद्रह हजार रुपए लेकर अल्ट्रासाउंड कराने और गर्भपात कराने का वादा किया था। जांच टीम ने धनपति और अंजू को रंगे हाथ पकड़ा, फिर doctor clinic divine diagnosis centre तलाशी ली। वहां से अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट और पंद्रह हजार रुपए जब्त किए गए। डॉक्टर पे आरोप लगा कि उन्होंने इस अवैध लिंग परीक्षण रिपोर्ट पे हस्ताक्षर किए थे। इस घटना के बाद डॉक्टर के खिलाफ एक FIR दर्ज की गई। मामला अदालत में चला गया, लेकिन डॉक्टर ने FIR और शिकायत को रद्द करने के लिए हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की। डॉक्टर के जो वकील ने अदालत के सामने यह तर्क दिया कि जिस छापे के आधार पर यह मामला बना था वह पूरी तरह से अवैध था। डॉक्टर के वकील ने कहा कि PCPNDT यानी कि एक्ट के तहत छापेमारी केवल अप्रोप्रिएट अथॉरिटी द्वारा की जा सकती है और इस मामले में सिर्फ civil surgeon ने अपने हस्ताक्षर किए थे। कानून के अनुसार तीन सदस्यीय टीम यह फैसला लेना चाहिए था, जिसमें civil surgeon के साथ साथ वीमेन्स एंड चाइल्ड डेवलपमेंट विभाग और डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी शामिल होने चाहिए थे। अदालत ने माना कि छापेमारी कानून के मुताबिक नहीं की गई थी, क्योंकि यह फैसला केवल civil surgeon ने लिया था, बाकी दो सदस्यों ने इसकी अनुमति नहीं दी थी। अदालत ने यह कहा कि कानून जब किसी प्रक्रिया का विशेष तरीके से करने की बात कही गई हो तो उसी तरीके से किया जाना चाहिए। इस मामले में छापेमारी अवैध थी। तो दोस्तों, इस फैसले में यह साफ हुआ कि PCPNDT Act के तहत किसी भी सर्च और सीज की प्रक्रिया तभी वैध होगी जब पूरी अप्रोप्रिएट अथॉरिटी इसका फैसला ले। केवल एक सदस्य का फैसला लेना ही कानूनी रूप से गलत है। इस केस में हमें यह सीख मिलती है कि कानून की प्रक्रियाओं का पालन हर हाल में किया जाना चाहिए, चाहे मामला कितना भी गंभीर क्यों ना हो। अगर कानून के हिसाब से सही प्रक्रिया नहीं अपनाई जाती तो कोर्ट में केस कमजोर हो जाता है। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, Share करें और जरूर करें, और ऐसे ही कानूनी मामले की जानकारी हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।